Technical analysis में सबसे ज्यादा कॉम्प्लिकेटेड चीज होती है chart patterns, because इसमें आपको पूरे चार्ट्स के अंदर अपने पैटर्न्स को फाइंड आउट करना पड़ता है, देन उसके हिसाब से आपको अपना रिस्क मैनेजमेंट देखकर उसमें ट्रेड इनिशिएट करना पड़ता है। अब देखो दिक्कत स्टार्ट होती कहां से है, क्योंकि अगर आज आप गूगल पे जाते हो, आप यूट्यूब पे जाते हो, लिखते हो chart patterns, तो आपके आगे मेरे भाई हजार chart pattern आते हैं। अब उतने को याद करना बहुत मुश्किल है, देन उन सभी को फाइंड आउट करना उससे भी ज्यादा मुश्किल है। तो इसका ईजिएस्ट वे क्या है, आप अपने बेस्ट दो से तीन chart pattern फेवरेट रखो एंड देन आप सभी चार्ट्स को देखो, जो भी जहां पे भी आपका chart pattern बन रहा है उनको ट्रेड करो। इससे क्या होगा, हर chart pattern की आपको एक्यूरेसी पता लगेगी, उसका रिस्क मैनेजमेंट आपको सूट हो जाएगा। अब वैसे ही मैं भी करता हूं, पर्सनली मैंने सिर्फ चार chart pattern निकाल रखे हैं, Darvas box pattern, W pattern, head and shoulder and triangle pattern. जहां पे भी मेरे को ये चार chart pattern मिलते हैं मैं उनको ट्रेड करता हूं। और अगर आप स्टॉक्स में ट्रेड करते हो तो इससे अच्छा कुछ हो ही नहीं सकता, बिकॉज आपके पास पांच हजार से ज्यादा स्टॉक है। आप डेली स्टॉक्स देखते रहो, देखते रहो, देखते रहो, जिस भी स्टॉक में आपके ये चारों chart pattern बन रहे हैं उनको ट्रेड करो। तो इतना ही आसान होता है stock trading में। तो वेल, हमने लास्ट दो वीडियोस में stock trading strategy भी जान लिया, साथ में स्टॉक सिलेक्शन भी जान लिया। अब आज के इस वीडियो में हम chart patterns को क्लियर कर देते हैं बिना किसी देरी के। तो चलिए फिर वीडियो को स्टार्ट करते हैं, जानते हैं कैसे हमें chart patterns को ट्रेड करना है। तो सबसे पहले जो हम chart pattern सीखने वाले हैं वो Darvas box pattern. Darvas box pattern क्या होता है, देखो आपने देखा होगा जो हमारा प्राइस है, प्राइस का एक नेचर होता है। अगर आपने थोड़ा डीप में पढ़ा होगा कभी ट्रेडिंग को, चार्ट को, तो प्राइस का एक नेचर होता है। कभी भी ऐसा नहीं होगा कि प्राइस दस रुपए से सौ चला गया एंड देन सौ से दोबारा पांच रुपए आ गया। हमेशा प्राइस का एक नेचर होता है जो होता है जिग जैग जिग जैग। और यही जो नेचर होता है ये होता है बुल रन में भी। अगर मान लो किसी प्राइस को ऊपर जाना है तो प्राइस पहले ऊपर जाएगा, देन यहाँ पे कंसोलिडेट करेगा, देन हल्का सा नीचे आएगा, देन बूम, देन नीचे आएगा, देन यहाँ पे कंसोलिडेट करेगा, फिर बूम, देन कंसोलिडेट करेगा, फिर बूम। यानी कि जो प्राइस का नेचर होता है वो होता है जिगजैग। अब आपको क्या करना है, जो ये कंसोलिडेशन रेंज होती है ये होता है डार्वस बॉक्स पैटर्न। यानी कि आपको कुछ नहीं करना, आप देखो प्राइस ने एक बहुत अच्छी रैली दे दी, मान लो बहुत अच्छी प्राइस ने रैली दे दी एंड प्राइस अब काफी दिनों से वहां पे टाइम बिता रहा है। देन अगर उसने उसके बाद में ब्रेकआउट दिया देन ये हो जाता है आपका डार्वस बॉक्स पैटर्न। इसको एग्जांपल के लिए मैं आपको दिखाता हूं ग्रेजम इंडस्ट्रीज का चार्ट। मैंने तीन दिन पहले अपने फ्री वाले टेलीग्राम पे इसका चार्ट भेजा था, जब ये प्राइस जस्ट यहां पे था उस दिन ये जस्ट और जस्ट ब्रेकआउट दे रहा था। अगर आपको विश्वास नहीं हो रहा तो आप मेरे फ्री वाले टेलीग्राम पे जाके ज्वाइन कर लो, मैं वहां पे मेंशन कर दूंगा।
ग्रेजिम इंडस्ट्रीज को मैंने काफी दिन, तीन दिन पहले ही बता दिया था कि यहाँ पे डार्वस बॉक्स पैटर्न बन रहा है। अब देखो जिस दिन इसका ब्रेकआउट हुआ था आपको यहाँ पे एंट्री एक्टिवेट करनी थी। एसएल सिंपल सा है, इस जो डार्वस बॉक्स है इसका जो लोअर रेंज है यहाँ पे आपको अपना एसएल रखना था, यहाँ पे आपकी एंट्री थी। एंड देखो अभी तक ये प्राइस जो है आपको टारगेट दे ही रहा है। तो इतना ही सिंपल होता था जब आप chart pattern पे ट्रेड करते हो। बट अगेन इसमें एक दिक्कत है, अगर आपने मेरी फर्स्ट वाली वीडियो देखी होगी जिसमें मैंने अपनी stock trading strategy समझाई थी, उसमें मैंने आपको बोला था कि मैं दो ईएमए को यूज करता हूं, 20 एंड 50 ईएमए। इनकी जो भी सेटिंग्स है, इनको कैसे ट्रेड करना है, उसके लिए आप मेरी वाली वीडियो वॉच कर सकते हो, आपको बहुत फायदा मिलेगा। तो अगर इस ईएमए के हिसाब से मेरी ग्रेजम में अभी भी कोई एंट्री एक्टिवेट नहीं हो रही, because उसके लिए मेरे को जो प्राइस है वो मेरे कहां पे चाहिए, ईएमए के पास में चाहिए। लेकिन अभी हम इस वीडियो में क्या सीख रहे हैं, सिर्फ और सिर्फ chart patterns. तो हमने अभी डार्वेस बॉक्स पैटर्न को समझ लिया। अब मैं आपको होमवर्क दूंगा, उसमें आपको फाइंड आउट करना है कि यहां पे कौन सा पैटर्न बन रहा है। अब बात करते हैं अपने सेकंड chart pattern को। देखो जो सेकंड chart pattern है वो है ट्रायंगल। एंड सबसे ज्यादा मुश्किल लोगों को लगता है triangle chart pattern, chart pattern, because जब आप गूगल पे जाओगे लिखोगे ट्रायंगल chart pattern तो आपके आगे ना ट्रायंगल के ही दस chart pattern आ जाएंगे। जैसे कि आप इस वाली इमेज को देखो, इस वाली इमेज को देखो, और मैं आपको एक दो इमेज और दिखाता हूं। ये देखो, ये जो पैटर्न आपको दिख रहा है, ये वाली जो आपको इमेज दिख रही है, इसमें जो भी है ना ये सारा ट्रायंगल ही है। अगर आप इधर ध्यान से देखते हो, अगर आप बिल्कुल ध्यान से देखते हो मेरे भाई, तो देखो ये वाला भी एक chart pattern है, ये भी chart pattern है, बट ये भी तो ट्रायंगल ही है, ये भी ट्रायंगल है। और फिर उसके बाद में अपना ये भी ट्रायंगल है, ये भी ट्रायंगल है, ये भी ट्रायंगल है। तो क्यों इसको कॉम्प्लिकेटेड लग रख, कर रखा है इतने ज्यादा भाग में बांट के, यही दिक्कत होती है। मैं आपको सिंपल वे में सिखाता हूं। देखो ट्रायंगल का मतलब क्या होता है, अगर आपने मैथ में पुराने टाइम में मैथ पढ़ी हो तो उसमें आपने देखा होगा कि ट्रायंगल वही होता है जिसमें अपने तीन एंगल होते हैं, तीन एंगल होते हैं। अब ये ट्रायंगल चाहे इस तरीके से बने, ये ट्रायंगल चाहे इस तरीके से बने, या फिर आपका कुछ भी बने, आपको क्या चीज में ध्यान रखनी है कि ये हमें ट्रेड कैसे करना है, मैं आपको बताता हूं। उसके लिए आपको समझना पड़ेगा सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस का कंसेप्ट। देखो होता क्या है मार्केट में ना दो तरीके के सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस होते हैं, एक होता है वीक, एक होता है स्ट्रॉन्ग, ठीक है। और अगर आप सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस को डिटेल में समझ जाते हो तो मैंने इसके ऊपर भी वीडियो बना रखी है। अब जो लेवल्स होते हैं वो वीक हो जाते हैं, वो कैसे होते हैं वीक? मान लो प्राइस एक बार आया टकरा के, फिर फिर दोबारा गया टकरा के, फिर फिर टकरा के गया, फिर अब एक ही जगह से इसने तीन से चार बार रेजिस्टेंस ले लिया, इसका मतलब जो ये रेजिस्टेंस है ये अब इसके लिए वीक बन चुका है, ठीक है, समझ में आ रहा है। देन एक ऐसा रेजिस्टेंस है जहां पे प्राइस था ऊपर टपका खा के नीचे आ गया, अभी ऊपर जा रहा है, अब यहां से टपका खा के नीचे आ गया, यानी कि इसने इस वाले रेजिस्टेंस से जस्ट वन बार रेजिस्टेंस लिया है। देन ये रेजिस्टेंस इसके लिए क्या है, स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस हो गया। तो हमें क्या करना होता है, ट्रायंगल पैटर्न पे एक ऐसा रेजिस्टेंस फाइंड आउट करना है, एक ऐसा रेजिस्टेंस फाइंड आउट करना है जिसको प्राइस बार बार वीक कर रहा है। फॉर एग्जाम्पल एक ऐसा chart pattern है, एक ऐसा chart pattern है, प्राइस ऊपर जा रहा है, ठीक है, नीचे आ रहा है, ऊपर जा रहा है, फिर नीचे आ रहा है, ऊपर जा रहा है, फिर नीचे आ रहा है, ऊपर जा रहा है, फिर नीचे आ रहा है। अब मुझे ये बताओ इस ट्रायंगल पैटर्न में आप कौन सी साइड के ट्रेड बनाओगे, बुलिश ट्रेड बनाओगे या फिर बियरिश ट्रेड बनाओगे? The answer is both. आपको दोनों ट्रेड बना सकते हो। कैसे बना सकते हो मैं बताता हूं। देखो एक ही रेजिस्टेंस है जिसको अभी इसने वीक कर दिया। मैंने आपको बताया ना वीक रेजिस्टेंस क्या होता है, जहां पे एक बार से ज्यादा बार टपका ले चुका है, जैसे एक बार आया, दो बार आया, तीन बार आया, चार बार आया, चार बार आने के बाद में अब ये वीक बन चुका है। तो अगर कल के दिन ये इसको ब्रेकआउट करता है देन प्राइस ऊपर जाने के लिए रेडी है। अब आप चाहे इसको ट्रायंगल बोल दो, ट्रायंगल बोल दो, कुछ भी बोल दो, लेकिन according to the, uh, my study ये है क्या, वीक रेजिस्टेंस को ब्रेक कर रहा है। देन अगेन सेम, मान लो एक प्राइस है जो लोअर लो लोअर लो बना के आ रहा है, lower low lower low lower low. अब लोअर लो बना के क्या आ रहा है, ये एक सपोर्ट है, इस सपोर्ट को इसने वीक कर दिया, एक बार यहां से सपोर्ट लिया, दो बार लिया, तीन बार लिया, चौथी बार लिया। अब अगर ये एक वीक एरिया को ब्रेक कर रहा है देन ये क्या हो गया, इसको अगर ब्रेकडाउन करता है कल को तो प्राइस यहां से नीचे आ जाएगा। क्यों आ जाएगा? बिकॉज हमें सिखाया गया है सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस में कि अगर रेजिस्टेंस सपोर्ट वीक होता है तो वो ब्रेक हो जाएगा। अब अगर आप इसको ट्रायंगल बोल रहे हो, असेंडिंग डिसेंडिंग, वो आपकी मर्जी है, बट हमें कंसेप्ट समझना है बिकॉज हमें कहीं एग्जाम नहीं देके आने, हमें कुछ बताना नहीं है, हमें जस्ट ये सीखना है। तो दो तरीके के ट्रायंगल अभी तक हमने सीख लिए। देन एक ट्रायंगल होता है जो सबसे ज्यादा वर्किंग करता है, ये वाला। इसमें प्राइस क्या करेगा, पहले यहां से चलेगा, ऊपर से रेजिस्टेंस लेके आएगा, नीचे सपोर्ट लेगा, देन ऊपर जाएगा, देन यहां पे आएगा, ऊपर आएगा, यहां पे आएगा। इसमें प्राइस करता क्या है, धीरे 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 जो ऊपर से ट्रेंड लाइन को लेके आ रहा है, अपना जो रेजिस्टेंस है वो भी नीचे कर रहा है, यानी कि लोअर लो बना रहा है, लोअर लो बना रहा है, बट नीचे से जो प्राइस है वो भी हायर हाई बना रहा है। और इस तरीके से ये एक ऐसे ट्रायंगल बन जाता है। अगर आपको इसका एग्जांपल दिखाना है तो कल के दिन मैंने एक्चुअल में ट्रेड किया था हिंदुस्तान यूनिलीवर में, उसमें ये पैटर्न बन रहा है। मैं फटाफट आपको हिंदुस्तान यूनिलीवर का चार्ट खोल के दिखा देता हूं, और तब तक आप वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो, बिकॉज इतनी प्रैक्टिकल नॉलेज आपको कहीं पे भी नहीं देखने को मिलेगी। अब देखो वन डे के टाइम फ्रेम पे तो ये बहुत ज्यादा ऊपर चला गया, लेकिन मेरे को एंट्री एक्टिवेट करनी थी, इसलिए मैं गया पांच मिनट पे। जैसे मैं पांच मिनट पे जाता हूं, मैंने एंट्री कहां एक्टिवेट करी थी, I am showing you, just wait a minute. देखो मैंने सुबह सुबह इसमें एंट्री यहां एक्टिवेट करी थी, यहां पर। प्राइस में हुआ क्या, पहले बहुत अच्छा एचयूएल ने एक अच्छा खासा मोमेंटम दिया, उसके बाद में देखो प्राइस एक ही जगह से ना रेजिस्टेंस ले रहा था, एक बार, दो बार, तीन बार, एंड अगेन नीचे से भी प्राइस ने क्या करा, ऊपर से एक सपोर्ट ले रहा था। तो अब देखो यहां पे हुआ क्या, यहां पे बन गया मेरा ट्रायंगल chart pattern. मैंने इसमें ट्रेड इनिशिएट कर रखा था। प्राइस क्या होता है, ऐसे करके पहले ऊपर जाता है, नीचे सपोर्ट लेता है, ऊपर जाता है, फिर नीचे सपोर्ट लेता है, ऊपर जाता है, और यहाँ पे इसको फाइनल ब्रेकआउट मिल जाता है। इस कैंडल पे मैंने यहाँ पे इसका जो फ्यूचर है वो बाय कर लिया था। अगर आप फ्यूचर ट्रेडिंग को सही से समझना चाहते हो तो इसके ऊपर भी मैंने वीडियो बना रखी है, एंड मैं आपको अपनी वीडियो इसलिए रिकमेंड कर रहा हूं बिकॉज आपको किसी के भी पेड कोर्सेज बाय करने की जरूरत नहीं है, हर चीज आपको बहुत आसानी से इसी चैनल पे आपको सिखा दी जाती है। तो यहाँ पे मैंने फ्यूचर बाय किया था एंड पांच मिनट, दस मिनट, पंद्रह मिनट, बीस मिनट, पच्चीस मिनट, तीस मिनट, तीस मिनट के अंदर आप देख सकते हो कितना बड़ा मोमेंटम मिला है। एंड इस मोमेंटम के पीछे क्या स्ट्रेटेजी लगी है, जस्ट मेरा chart pattern लगा है। कौन सा chart pattern? Triangle chart pattern. अब अगेन अगर आपको मैं ट्रायंगल chart pattern और दिखाऊं तो मैंने कल परसों के दिन एक एशियन पेंट में भी ट्रेड लिया था, जो कि मैंने कैश में बाइंग करी थी फॉर स्विंग ट्रेड, लेकिन उसमें मेरे को जो टारगेट है ना वो काफी जल्दी मिल गया था। एशियन पेंट में जा रहा हूं मैं, just one minute, and Asian Paint को मैं आ जाता हूं वन डे के टाइम फ्रेम पे। वन डे के टाइम फ्रेम पे मैंने ओपन कर लिया है। अब यहां पे देखो एशियन जो पेंट है इसमें एक पैटर्न बन रहा था, ये वाला प्राइस था इधर, यहाँ से इसने नीचे बार बार आ रहा है एंड then price इधर से भी बार बार सपोर्ट ले रहा है। जब प्राइस ने बार बार सपोर्ट लिया था, इस दिन की बात है, लगभग दो दिन पहले की बात है, एंड इसी ट्रेड को मैंने अपनी एक वीडियो में भी सिखाया, दिखाया है, मेरे को याद है। यहाँ पे मैंने इसमें बाइंग करी थी जैसे ही मेरे को ब्रेकआउट मिला, एंड उसके बाद में सेम डे इसने बहुत अच्छा मोमेंटम दे दिया था, इसलिए मैंने इस ट्रेड से एग्जिट ले लिया। कैश में मेरी बाइंग थी, अकॉर्डिंग टू द ट्रेड मेरे को इसमें बाइंग लगानी थी लगभग पांच से सात दिनों के लिए, लेकिन मेरे को एक दिन में टारगेट मिल गया, इसलिए मैं एग्जिट हो गया। तो अभी तक आप समझ गए होंगे triangle pattern and Darvas box pattern. Video लंबी ना हो इसलिए मैं फटाफट आपको सारे चीजें समझा देता हूं एंड उसके बाद में हम बैक टेस्टिंग को जान लेंगे। अभी तक हमने दो chart pattern को सीख लिया। अब बात करते हैं अपने नंबर थर्ड chart pattern जो कि है अपना डब्ल्यू। अब आप डब्ल्यू को दो तरीके से ट्रेड कर सकते हो, मैं बताता हूं कैसे। डब्ल्यू को ट्रेड करने के दो कारण होते हैं। एक तो आप इस तरीके से ट्रेड कर लो, मान लो ये डब्ल्यू है, ठीक है, जैसे ही अपना नेक लाइन इसका ऊपर निकल रहा है आप यहां एंट्री बनाओ, एसएल रख सकते हो यहां का एंड ऊपर तक का ट्रेड बना सकते हो। समझ में आ रहा है? दोबारा समझा देता हूं। प्राइस ऐसे डब्ल्यू बन रहा है, जैसे ही इसका ब्रेकआउट होता है आप यहां पे एंट्री लो, एसएल आपका ये होगा and price will go up, ठीक है, नंबर वन तरीका। नंबर सेकंड तरीका डब्ल्यू को ट्रेड करने का, प्राइस पहले आता है नीचे, ये आपके लिए सपोर्ट हो गया, देन प्राइस आता है यहां से ऊपर उठ के, अब प्राइस दोबारा यहीं पर है, तो आप ये थोड़ी रिस्की एंट्री बन जाती है अगेन, लेकिन इसमें ना मेरा सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस वाला कंसेप्ट यूज हो रहा है। कौन सा? कि ये जो सपोर्ट है ये भी स्ट्रॉन्ग है क्योंकि प्राइस अभी सिर्फ एक बार यहां पे आया है, एक ही बार आया है, तो अगर ये प्राइस दोबारा यहां पे आता है तो ये बहुत फास्ट यहां से इसको सपोर्ट लेगा क्योंकि ये स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है, इसको ब्रेक करने का जल्दी से ये उठा नहीं सकता। तो आपने यहां पे एंट्री ली, आपका छोटा सा यहां पे एसएल बनता है एंड आपका पहला टारगेट ये, और अगर इसने इस टारगेट को ब्रेकआउट दे दिया तो आप यहां पे दूसरा टारगेट भी ले सकते हो। दो तरीके से आप डब्ल्यू को ट्रेड कर सकते हो। दोनों ही तरीके से मैंने ट्रेड करा है डब्ल्यू को एलटी में, लार्सन एंड टर्बो में। मैं उसका एग्जांपल आपको दिखा देता हूं। लार्सन एंड टर्बो में मैंने लार्सन टर्बो में वन डे का टाइम फ्रेम ओपन कर लेता हूं एंड मैं आपको ये हर चीजें इतनी आसानी से इसलिए सिखा रहा हूं ताकि आपको पता लगता रहे। आपको हर कोई बस बोर्ड पे सिखा देता है, उसको प्रैक्टिकल करके नहीं दिखाता। मैंने लार्सन एंड टर्बो में किस दिन ट्रेड लगाया था मैं बताता हूं। प्राइस नीचे आता है, ठीक है, इस दिन मार्केट में जिस दिन ये हैमर बनी थी ना, मैंने अगले दिन यहाँ पे सुबह सुबह बाय करा था एंड उस दिन मेरे को मार्केट ने बहुत अच्छा मोमेंटम दिया था। उस दिन मैंने एग्जिट कर दी थी अपनी पोजीशन जस्ट यहीं पर, जैसे इस ईएमए पे गया मैंने अपनी पोजीशन को एग्जिट कर दिया था। मेरे पास फ्यूचर बाय था इसका एंड अगर मैं उसको होल्ड करता तो मेरे को इतना टारगेट और मिलता, बट कोई नहीं, मैंने पैसा बनाया, मेरे टारगेट के अकॉर्डिंग मेरे को पैसा मिल रहा था बिकॉज मैं एसएल रखता इतना छोटा सा। अब इसके अकॉर्डिंग मेरे को वन रेशियो टू का टारगेट मिल चुका था, इसलिए मैंने यहाँ पे ट्रेडिंग एग्जिट कर दी थी। तो आपको समझ में आ रहा है लार्सन एंड टर्बो में क्या ट्रेड बना था। प्राइस आया, डब्लू यहाँ पे एकदम से मैंने ट्रेड लिया था एंड सिंगल डे में मेरे को यहाँ पे टारगेट मिल गया था। तो इस तरीके से मैंने ट्रेड लिया था। एंड जिस दिन मेरे को ये ट्रेड मिला था, यहाँ पे क्लोजिंग मिली थी, मैंने यहाँ पे कैश में बाइंग कर लिया क्योंकि अभी इसका डब्लू का ब्रेकआउट हो चुका है। अब धीरे धीरे ये ऊपर जा सकता है। तो यहाँ पे देखो दोनों ही तरीके के जो डब्लू है, मैंने इधर ट्रेड लगा रखी है। साथ में जिस दिन मैंने ट्रेड लगाया था, मैंने काफी ट्रेंड लाइन को बहुत फोकस रखता हूँ। देखो नीचे से ये ट्रेंड लाइन आ रही थी, ट्रेंड लाइन के सपोर्ट पे हैमर बन रहा था, नंबर वन कंफर्मेशन। सेकंड, मैं chart pattern को कभी नहीं छोड़ता, तो यहाँ पे मेरा डब्लू chart pattern बन रहा था, मैंने यहाँ पे इसको ट्रेड लगाया था एंड सिंगल डे में मेरे को यहाँ पे बहुत अच्छा टारगेट देखने को मिला था। तो होपफुली मैंने आपको डब्लू chart pattern भी सिखा दिया। एंड वन मोर थिंग, सारा जो गेम है वो प्रैक्टिस का है। अगर आप प्रैक्टिस नहीं करोगे, जस्ट ये वीडियो देख के भूल जाओगे चीजों को, तो आप नहीं सीख सकते। आपको जो जो चीज मैंने सिखाई है, स्टॉक निकालना सिखाया है, सेटअप देखना सिखाया है, उसको घर पे बैठो, स्टॉक्स निकालो, सेटअप देखो, धीरे धीरे ट्रेड करो, पेपर ट्रेड करो, तभी जाके आप एक प्रॉफिटेबल ट्रेडर बन जाओगे। अगर आप सोच रहे हो वीडियो देख के सब कुछ हो जाएगा तो भैया नहीं होगा, टू बी वेरी ऑनेस्ट। चलो बिना किसी देरी के अब चौथे जो अपना है chart pattern है उसको भी जान लेते हैं, वरना वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी एंड आधे लोग तो पहले वीडियो को छोड़ देते हैं। जितने लोग भी यहाँ तक वीडियो बने, आपको लोगों का दिल से धन्यवाद। चैनल को सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को लाइक कर देना, फ्री वर्ल्ड टेलीग्राम को ज्वाइन कर लेना, वहां पे हम कंटिन्यू बातें करते रहते हैं, चीजों को डिस्कस करते रहते हैं। नंबर फोर्थ पे है अपना हेड एंड शोल्डर। देखो ये जो पैटर्न है ना, ये बहुत पेशेंस वाला पैटर्न है, आपको बहुत पेशेंस यानी बहुत कम दिखेगा ये वाला पैटर्न। इसको दो तरीके से ट्रेड करते हैं। नंबर वन इज, देखो एक तो ये है, अगर इस तरीके से बन रहा है तो ये हो गया हेड एंड शोल्डर। इसको हेड एंड शोल्डर क्यों बोलते हैं? देखो हमारा शोल्डर है, एक शोल्डर, एक शोल्डर एंड हेड बड़ा, तो हेड बड़ा हो गया, शोल्डर दोनों बराबर हो गए। वैसे ही इसमें ये वाला और ये वाला क्या हो गए, शोल्डर हो गए एंड ये इसका हेड हो गया। इसको नेम दे रखा है हेड एंड शोल्डर। अगर आपको इस तरीके से हेड एंड शोल्डर दिखता है और अगर आपको ऊपर यहाँ पे मिलता है कैंडल क्लोजिंग, तो प्राइस ऊपर जाएगा। अब इसमें अपना सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस वाला कंसेप्ट भी यूज हो रहा है। कैसे हो रहा है मैं आपको बताता हूं। एक ही रेजिस्टेंस था जिसपे प्राइस एक बार रेजिस्टेंस लेता है, दो बार लेता है, तीन बार लेता है, चौथी बार लेता है। तो ऑलरेडी जो ये रेजिस्टेंस है जिसके लिए वीक हो चुका है, तो अगर गलती से प्राइस के ऊपर आता है तो डेफिनेटली मार्केट ऊपर जाने वाला है। साथ में फॉर मोर कंफर्मेशन आपको यहाँ पे अपना chart pattern भी दिख गया। तो जब आपको इस तरीके से चीजें सीखने को मिलती है, आपको पता होगा कि सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस वर्क करता है, आपको वन डे की टाइम फ्रेम एनालिसिस आती है, आपको हर चीज आएगी ना, तो आपको कॉन्फिडेंस आएगा ट्रेड को इनिशिएट करने में। आप ज्यादा देर तक ट्रेड को होल्ड करोगे, इस तरीके से पैसा बनाओगे। ये हो गया अपना एक तरीके से ट्रेड करना। सेकंड तरीका होता है कुछ इस तरीके से, ठीक है। एंड बहुत दिन हो गए मैंने जो हेड एंड शोल्डर पे है कोई ट्रेड नहीं लिया, तो मेरे को याद नहीं है किस स्टॉक में हेड एंड शोल्डर बन रहा होगा, लेकिन अगर मैं चेक करता हूं, अगर मेरे को कहीं दिख रहा होगा तो मैं अगेन आपको दिखा दूंगा। अब ये हो गया अपना हेड एंड शोल्डर। अब इस हेड एंड शोल्डर में देखो अगेन सपोर्ट वीक हो रहा है, तो अगर इसे नीचे ब्रेकआउट कर देता है तो आपका एसएल ये होगा, आपका टारगेट कितना होगा, जितना इसका हेड है ना उतना ही आपको नीचे यहाँ पे टारगेट मेंशन कर देना है। तो इस तरीके से आप यहाँ पे हेड एंड शोल्डर में ट्रेड कर सकते हो। सो, अभी तक इस वीडियो में मैंने आपको मेरे चारों के चार chart pattern आपको सिखा दिए। अब अगर आप एकदम एक्यूरेट गिनते हो तो, तो ये चार हैं, अदरवाइज ये ज्यादा है। कैसे हैं ज्यादा? क्योंकि ट्रायंगल मैंने आपको चार तरीके के बता दिए। एक तो ऐसा वाला ट्रायंगल बता दिया, देन उसके बाद में ऐसा कौन सा था, एक सेकेंड, एक तो मैंने ऐसा बता दिया, देन उसके बाद में मैंने आपको बता दिया ऐसा चार्ट ट्रायंगल पैटर्न बता दिया, फिर मैंने आपको एक ऐसा बता दिया, और बस तीन ही तरीके के मैंने आपको ट्रायंगल chart pattern बताया। एंड मैं तीन ही तरीके के यूज करता हूं एंड बहुत जल्दी पैसा बनता भी है इनसे, क्योंकि इनका मेरे को रिस्क मैनेजमेंट पता है, मेरे को पता है इनमें एसएल क्या होगा, इसमें टारगेट क्या होगा। फिर मैंने डब्ल्यू आपको बताया, डब्ल्यू को भी आप इस तरीके से ट्रेड कर सकते हो। डब्ल्यू अगेन आपका एम बी बन जाता है, लोग इसको एम बी बोल देते हैं, डब्ल्यू बोल देते हैं, और इसको लोग ना double bottom and double top के नाम से भी जानते हैं। अगर वो एम बन रहा है तो ये होगा डबल टॉप, यानी कि एक बार टॉप दो बार टॉप। अगर ये इस तरीके से बन रहा है तो इसको आप डबल बॉटम भी बोल देते हो। तो बस नाम का फर्क है, काम सेम है, काम आपको आना चाहिए, नाम सबको कोई भी मतलब नहीं है। तो अभी तक मुझे आप वीडियो बताओ आपको क्या चीज समझ में आई है, क्या चीज समझ में नहीं आई है। वन मोर थिंग, आप जो कमेंट सेक्शन में कमेंट करते हो ना, वो सारे कमेंट्स मैं पढ़ता हूँ। लास्ट दो वीडियो से आप लोगों का बहुत अच्छा प्यार मेरे को मिल रहा है इस चैनल पे, एंड इसी तरीके से अगर आप प्यार दिखाते रहोगे तो टू बी वेरी ऑनेस्ट मैं आपके लिए इतना अच्छा कंटेंट इस चैनल पे लेके आऊंगा, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट, ये मेरा वादा है। तो चलिए फिर मिलते हैं ऐसी नेक्स्ट पावरफुल वीडियो के साथ। इस वीडियो में क्या कमी लगी वो आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हो, क्या चीज़ नहीं अच्छा लगा, क्या चीज़ अच्छा लगा, सब कुछ बताया करो, आप ही का चैनल है। नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक पे लेके आनी ये भी आप बताना। और हाँ, अगर आप इस वीडियो के नीचे प्यार करोगे तो इसका मैं पार्ट फोर लेके आऊंगा, जिसमें हम बाकी चीज़ों को कवर करेंगे कि हमें कैसे ट्रेड प्लान करना है, कैसे एंट्री एग्जिट करना है, क्योंकि अभी तक हमने वो चीज़ बिल्कुल भी नहीं जानी है। बाकी सब कुछ डिपेंड आपके प्यार पे, अगर आप वीडियो देखते हो, प्यार दिखाते हो तो हम और कंटिन्यू करेंगे, अदरवाइज मेरे को कोई भी दिक्कत नहीं, मैं अपना टाइम खराब नहीं करूंगा और मैं इस वीडियो को डिसकंटिन्यू कर दूंगा। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट पावरफुल वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।